हम ये वीग दे रहे हैं अंडमा निकोबार के समुंदर में पाय जाने वाले सी क्रेचर्चर्स को आज याने डे वन के पहले वीडियो में हम बात करेंगे पफर फिश के बारे में ये इंक्रेडिबल फिश खतरे में पढ़ने पर अपनी शरीर को उसके नॉर्मल साइस से कई गुना अधिक फुलाने की शमता के लिए जाने जाती है जिससे ये सिकारियों के लिए बहुत बड़ी और ज्यादा खतरनाक दिखाई देती है पफर फिश भी ट्रेट्रोडो टॉक्सिन नामक एक हाईली टॉक्सिक सबस्टेंस से सुसजित है जो अन्य मचलियों या इंसानों द्वारा कंज्यूम के जाने पर गातक हो सकती है अगली बार जब आप अंडमा निको बार के समुंदर में डाइब कर रहे हो या गूम रहे हो तो इस रिमार के पर क्रियेचर पर नजर रखें और साफधान भी रहें